हमारे अंदर HIV को लेकर बहुत सारी गल्थ फैमिया है या फिर यूँ ही कहें कि अधूरी जानकारी है हम एग्स के बारे में खुल कर बात नहीं करते बात करने में हम शर्माते हैं जिसके कारण HIV से संक्रमित लोगों का जीना दुश्वार हो जाता है आज ऐसे बहुत से लोग हैं जो HIV से डरते हैं लेकिन आज भी बहुत से लोगों को पता नहीं है कि HIV छूने से, खाना शेर करने से या फिर वाश्रूम शेर करने से नहीं फैलता जहां HIV नाम सुनते ही लोग दूर जाने लगते हैं वहीं कुलकत्ता में एक कैफे है जहां सिर्फ HIV पीडित लोग ही काम करते हैं HIV यानि की AIDS जिसका नाम सुनते ही लोग दूरिया बनाने लगते हैं नाम सुनते ही वे डर जाते हैं लेकिन कुलकत्ता में एक ऐसा ही कैफे है जिसका नाम कैफे पॉजिटिव है जहां साथ positive लोग ही काम करते हैं इस कैफे का नम कैफे positive इसलिए रखा गया ताकि HIV से पिड़ित लोगों को रोजकार मिल सके इसे आननधगर नामक NGO के द्वारा संचलित किया जा रहा है इस NGO को डॉक्टर कलोल घोश चलाते हैं दरसल वे मानसिक स्वास्त समस्याव से प्रभावित या HIV positive वच्चों के लिए काम करते हैं कलोल की योजिना भारत भर में ऐसे 30 कैफे खोलने की है उनका मानना है कि इससे लोगों के मन में HIV से पिड़ित लोगों को लेकर जागरुपता आएगी इसकी शुरुवात साल 2018 में कलोल घोश ने की थी एक जोदपूर पाक के 100 वर्क फुट की गैराज में कैफे की शुरुवात की घोश कहते हैं कि इस कैफे को स्थापित करने के लिए कई परिशानिया आई उनके पडोसियों ने इसका काफी विरोध किया लेकिन फिर भी वो इस स्थापित करने में काम्याब रहे घोश का कहना है कि हमारे कैफे को लेकर सभी की प्रतिक्रिया सकरात्मक नहीं रहती कुछ ग्राकों को जब पता चलता है कि यहां काम करने वाले लोग HIV पॉजिटिव हैं तो वे उटकर जाने लगते हैं हम उन्हें समझाते हैं उसके बाद कुछ लोग रुखते हैं और कुछ चले जाते हैं इनका उद्देश HIV पॉजिटिव लोगों के बारे में जागरुकता फैलाना और उनके लिए रोजकार का अवसर पैदा करना है ताकि एट से पिड़ित लोगों को भी रोजकार मिल सके